आजम बनने जरे सुजी का नास्ता तो यहां पर मैंने एक कटोरी सुजी लिया है आप मोटी या तो पतली कोई भी इस रेश्पी में सुजी को यूज कर सकते हैं यहां पर मैंने बारिक टुग्रों में सब्जी को काट लिया है तो मैंने यहां सिम्ला मिर्च और यह टमाटर और धनिया पत्ता और यहां पर मैंने लाजन को बारिक टुग्रों में और यहां पर हरा मिर्च को बारिक टुग्रों में काट लिया है तो मुल में आप मन पसंद अपना सब्जी भी डाल सकते हैं लाक। सब्सक्राइब 1 फैन्ड में एक चमैस दिल डाला ह। इस पराश हमेने जीरा डाला है और पखने में दोई हैं, और इसे हम पकने देते हैं, राइ यह जीरा बख गया है तो इसमे मिला लेते हैं एक मिनिट तक ला तो यहां पर यह लासुन और हरा मिर्च जो अच्छे से बुंजा गया है तब हम इसमें सिम्ला मिर्च डालेंगे मैंने एक सिम्ला मिर्च को बारिक टुक्रों में कात लिया है और इसमें मैंने टमाटर डाला है और इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं दो मिनट तक तो यहाँ पर मैंने अच्छे से मिला लिया है दो मिनट हो गया है तिसमें हम छोटा चमच, एक चमच मैंने हल्दी डाला है और आदधा चमच मैंने यहाँ जीरा भुलकी का पाř डाला और यहीं एक बॉयल आलू को कदू कस कर लिया है वो मैंने डाला है और उसे हम अच्छे से मिला लेते हैं अगर आपके पास बहाईल आलू नहीं है तो आप इसे कच्चा आलू भी कदू कस करके डाल से हैं आलू भी अच्छे से भुँझा गिया है तिसमें हम एक गिलास पानी डालेंगे अर्चे से हम इसे मिला लेते हैं यहां पर मैंने आधा गिलास और पानी डाला है टोटल मैंने डेरी गिलास पानी डाला है और स्वाध अनुसार मैंने यहां नमक डाला है अब हम इसमें सुजी को डाल लेते हैं और अच्छे से हम मिला लेते हैं ताकि गुटली या वगर ना बने तई इसे बिल्कुल हमें डो की तरह त्यार करना हैं तो बिल्कुल ये डो की तरह त्यार हो गया है तब हम इसे भारे कटा हुआ धनिया डालेंगे और इसे हम मिला लेते हैं और गैस को हम बंद कर देते हैं और इसे एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं तियार यह ठंडा हो गया है तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लिए है और इसे अच्छे से फैला दिये है और इसे हम चाको से काट लेते हैं आप चाहे तो कोई भी से सेफ दे सकते हैं पैसे भी खा सकते हैं या तो फ्राइब करके खाई या तो तल कर खाईए खाने में टेस्टी है इसे आप टैट के डबे में बंद करके फ्रीज में भी रख सकते हैं दो तीन दिन तक खराब नहीं होता है तो यहां मैंने सेम पेंड जो चमीज मैंने तेल डाला और एक करके हम इसमें डाल देते हैं जब भी आपको टाइम मिले तिसे आप फ्राइप करके खाए या तो तलके खाए खाने में टेश्टी लगता है तिसे हम दूसे तरफ पलट लेते हैं दूसरे तरफ भी ब्राउन होने तक हम इसे उलट पलट के सेख लेंगे तो दोनों तरफ ब्राउन हो गया तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह हम बना लेते हैं अगर आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है तो आप इसका डो तयार करके फ्रीज में आप रख दीजिए और जब मन करें आप इसे या तो फ्र अब करके दिखाते हैं आप इसे अपने मन पसंद चतनी शॉस के साथ खा सकते हैं खाने में बहुत ज्यादा टेस्ट ही है तो आप इसे रेस्पी को ट्राइब करें आपको यह बहुत पसंद आएगा तो अगर वीडियो पसंद नहीं तो सब्सक्राइब करें मुझे कमेंट करके जरूर बता